दोस्तों, मेरा नाम सलोनी है और मैं बड़ी ही शोक और चंचल टाइप की लड़की थी। मैं एक गरीब फैमिली से बिलोंग करती थी, इसीलिए मैंने अपनी ज़िंदगी में सुख चैन नहीं देखा था। घर में हमेशा भाभी और मम्मी की लड़ाई होती रहती थी। मुझे ज़्यादा पढ़ाया भी नहीं गया था, क्योंकि मेरे घर में गरीबी ही गरीबी छाई हुई थी। उन लोगों के पास मुझे पढ़ाने के लिए पैसे ही नहीं थे, ना ही उन लोगों ने मेरा कोई शौक़ पूरा किया था। हालांकि मैं तीन भाइयों की इकलौती बहन थी। मेरे घर में हम लोगों को दाल रोटी मिल जाता था, यही हमारे लिए बहुत था। इसीलिए वो लोग वो लोग मेरी डिमांड्स कहाँ से पूरी करते। मैं अपनी इस गरीबी भरी ज़िंदगी से तंग आ चुकी थी, क्योंकि मेरी जितनी भी फ्रेंड्स थीं वो सभी अच्छी फैमिली से बिलोंग करती थीं। उन सब के पास मोबाइल फ़ोन था और वह ना जाने कितने लड़कों से बातें करती थी। मेरी फैमिली गरीब होने के साथ साथ शरीफ होने भी थी, इसीलिए मुझे आगे पढ़ने नहीं दिया गया था। जब हम सारी फ्रेंड्स एक साथ इकट्ठा होते थे तो सबके पास मोबाइल फ़ोन होता था, सिवाय मेरे। वह सब मेरी मजाक उड़ाया करती थी। मैंने अपने घर में मोबाइल की डिमांड की थी तो उन्होंने मुझे साफ इनकार कर दिया था। उनका कहना था कि कुंवारी लड़कियां मोबाइल इस्तेमाल करती हैं तो बिगड़ जाती हैं, मगर मैं भी तो करना चाहती थी, क्योंकि बिगड़ना मेरी मजबूरी बन चुका था। मैं अपने माता पिता की तरह शरीफ और गरीबी भरी ज़िंदगी तो नहीं गुजार सकती थी। मैंने मोबाइल लेने के लिए घर में शोर मचा दिया था, लेकिन मेरे परिवार वालों के पास पैसे होते तब ना वो मुझे मोबाइल दिलाते। मेरे तीन भाई थे, तीनों ही बिल्कुल नाकारा थे। सबसे बड़े भैया की शादी हो चुकी थी और वह अपनी पत्नी के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारने में बिज़ी हो गए थे और उनकी पत्नी इतनी तेज़ आ गई थी कि हर दिन घर में मम्मी और उनकी लड़ाई होती रहती थी। मेरी मम्मी भी कुछ कम नहीं थी। शायद हम गरीब लोग ऐसे ही होते हैं, छोटी छोटी बातों से लड़ने झगड़ने लग जाते हैं। फ़िलहाल मुझे नया मोबाइल नहीं दिलवाया गया तो मैंने दो तीन दिन तक घर में खाना ही नहीं खाया था। मेरी भाभी का कहना था कि इसकी जल्द से जल्द शादी कर दो, अगर यह घर में रहेगी तो ऐसी ही डिमांड करती रहेगी, पढ़ाया लिखाया है, यही इसके लिए काफ़ी है। मगर मैं तो भाभी की बातों को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया करती थी। मुझे उनकी बातों से कोई मतलब ही नहीं था। मैं तो सिर्फ किसी भी तरह अपने शौक़ पूरा करना चाहती थी। मेरे ज़्यादा हंगामा करने से और खाना ना खाने से मेरी माँ के दिल पर बहुत बड़ा सदमा पहुंचा था। उन्होंने अपनी कानों की छोटी छोटी बालियां बेचकर मुझे मोबाइल दिलवा दिया था। हालांकि इससे पहले वह मुझे बहुत बारी समझा चुकी थी, लेकिन मेरी कुछ भी समझ नहीं आता था। ये मेरी पहली डिमांड थी जो इतनी बड़ी और महंगी थी। इससे पहले मैंने अपने पेरेंट्स से कोई डिमांड भी तो नहीं की थी। मुझे मोबाइल मिल चुका था और मैं उससे खूब नए नए लड़कों से बातें करती थी, क्योंकि मैं नए नए लड़कों से दोस्ती कर लिया था और उसके साथ फ्लर्ट करना शुरू कर दिया था।
मैं उन लोगों से जो भी डिमांड करती थी वह उसे पूरा कर दिया करते थे और इस तरह से मेरे पास काफ़ी सारे पैसे भी रहने लगे थे और मैं उन पैसों से अपनी खूब सारी शॉपिंग करती थी। घर में कोई पूछता कि यह सारा सामान किधर से आया है तो मैं कह दिया करती थी कि मेरी दोस्त ने मुझे गिफ्ट किया है, मगर मैं किसी लड़के के साथ ज़्यादा करीब नहीं हुई थी। बस मेरी उनसे फ़ोन पर ही बात होती थी। और जब मेरा जिस लड़के से दिल भर जाता, मैं उसे ब्लॉक कर देती थी या फिर अपना नंबर चेंज कर दिया करती, क्योंकि एक एक लड़के से मुझे काफ़ी काफ़ी मुनाफा हो रहा था। मेरी खूबसूरती के वह दीवाने होते रहे थे और मेरे कहने के मुताबिक ही चलते थे। मैं अभी शादी नहीं करना चाहती थी और वैसे भी इन लोगों के पास मुझे देने के लिए था ही क्या। मैं अपने पापा से कहती थी कि मैं आपकी इकलौती बेटी हूँ, आपके पास मुझे देने के लिए कुछ नहीं है और वैसे भी मुझे तो ढेर सारा दहेज चाहिए। हालांकि मैं आपकी इकलौती बेटी हूँ और इकलौती बेटी के माता पिता उन्हें बहुत सारा दान दहेज देते हैं। मेरे पापा मेरी बात सुनकर खामोश हो जाते थे। उनका कहना था कि कोई पिता ऐसा नहीं होता जो अपनी बेटी को खाली हाथ विदा करे। जितना तुम्हारे भाग्य में लिखा होगा उतना तुम्हें मिल जाएगा, मगर मुझे तो अभी शादी ही नहीं करनी थी। मुझे अभी फ्लर्ट करना था और ज़्यादा पैसे कमाने थे, अपने डिमांड्स को पूरा करना था। मुझे अब अपनी ज़िंदगी बहुत अच्छी लगने लगी थी क्योंकि मैं लालची हो गई थी और अपने लालच में आकर मैं काफ़ी सारे लड़कों को लूट चुकी थी। लेकिन अब बात सिर्फ गिफ्ट तक ही नहीं रही थी, बल्कि मैं लड़कों के साथ पैसों के खातिर रूम पर भी जाने लगी थी। और फिर उसके बाद मैंने वही सब कुछ किया था जो हर लड़का लड़की करते हैं। ऐसा करना मेरा शौक़ भी बन गया था और मुझे ढेर सारे पैसे भी मिल जाया करते थे। पैसों की लालच ने मुझे अंधा बना दिया था और मैं यह समझ ही नहीं पा रही थी कि मैं अपनी इज्जत के साथ खिलवाड़ कर रही हूँ। एक दिन जब मैं घर वापस आई तो मुझे पता चला कि मेरा रिश्ता फिक्स कर दिया गया है। मैं यह बात सुनकर घबरा गई थी कि क्योंकि मेरा अभी शादी का कोई इरादा ही नहीं था और मेरे घर वाले मेरी शादी के लिए मेरे पीछे पड़ गए थे। उन्होंने मुझसे बिना पूछे मेरा रिश्ता फिक्स कर दिया था। यहाँ तक कि मेरी शादी की डेट भी अगले ही महीने की रख दी गई थी। फिर फाइनली मेरी शादी हो गई थी, लेकिन शादी हो जाने के बाद मेरी ज़िंदगी एक ऐसे मोड़ पर आ गई थी जिसके बारे में मैंने कभी सोचा भी नहीं था। शादी की पहली ही रात जब मेरा पति कमरे में आया तो हम दोनों के बीच कुछ भी नहीं हुआ था। सारी रात मेरी करवट बदलते ही गुजर गई थी और इसी तरह से मेरी ज़िंदगी गुजर रही थी। मेरी ससुराल बहुत अच्छी थी, हालांकि इस घर में किसी चीज़ की कोई परेशानी नहीं थी। यहाँ पर मेरी हर डिमांड भी पूरी हो रही थी, मगर एक ख्वाहिश मेरे अंदर ऐसी थी जिसको पूरा करना मेरी बहुत बड़ी कमज़ोरी बन चुकी थी। शादी के बाद मैं।
हर रात यही सोचती थी कि मेरी भी क्या ज़िंदगी है। न जाने मैंने अपने पेरेंट्स के कहने में आकर क्या सोचकर यह शादी कर ली थी। मैं जो हमेशा यह समझती थी कि मेरा पति मुझसे बहुत प्यार करेगा, मेरी सारी ख्वाहिशों को पूरा करेगा, मैं अपने सारे अरमान शादी के बाद पूरे कर लूँगी, लेकिन अब मेरे सारे सपने बिखर गए थे। बल्कि मैं तो अंदर से पूरी तरह टूट कर रह गई थी। मेरे पति के होने और ना होने से मुझे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता था। मेरा पति हालाँकि बहुत अच्छा इंसान था, उसकी नौकरी भी बहुत अच्छी थी और मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार भी करता था, मगर वह मुझे वो सुख नहीं दे पा रहा था जिसके लिए मैंने उससे शादी की थी। अपने पति की मौजूदगी में भी मैं बेचैन रहती थी, क्योंकि वह मेरी डिमांड पूरी करने के काबिल ही नहीं था। फिर एक दिन मैंने अपने सास ससुर को एक दूसरे के बहुत करीब आते हुए देख लिया था। तभी से मुझसे अपनी फीलिंग कंट्रोल नहीं की जा रही थी। मुझे अपने ससुर अब अच्छे लगने लगे थे, इसीलिए मेरा पूरा ध्यान मेरे ससुर की तरफ चला गया था। मैं कितने समय खुद के साथ जंग करती रही कि यह सब करना ठीक नहीं है, वह मेरे ससुर हैं। अगर मेरी सास को यह सब पता चल गया तो वह कल के बजाय मुझे आज ही घर से बाहर निकाल देंगी। मगर इस समय तो मुझ पर मेरी ज़रूरत हावी हो रही थी और मुझे खुद को कंट्रोल ही नहीं किया जा रहा था। दो दिन बाद मेरी सास ने कहा कि बहू मैं अपने गांव जा रही हूँ, जहाँ पर मेरा मायका है, वहाँ किसी की मौत हो गई है और वहाँ मेरा जाना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए तुम घर का ध्यान रखना, लेकिन तुम अकेली ना रहो, इसीलिए तुम्हारे ससुर जी मुझे छोड़कर आ जाएंगे। वहाँ पर मुझे एक हफ्ता लग जाएगा क्योंकि मैं काफ़ी समय बाद अपने मायके जा रही हूँ, इसीलिए अपने सारे रिश्ते दारों के घर भी जाऊंगी। तुम्हें किसी चीज़ की परेशानी हो तो तुम अपने ससुर जी से मंगवा लेना। मेरी सास कहने लगी कि मेरे जाने का तो मन नहीं कर रहा है तुम्हें अकेले छोड़कर, मगर मेरी मजबूरी है। मैंने दिमाग लगाया तो सोचा कि इससे अच्छा मौका मेरे पास कब कभी हो ही नहीं सकता। मैंने अपनी सास से कहा कि नहीं नहीं मम्मी जी, मुझे किसी चीज़ की परेशानी नहीं होगी, आप बेफिक्र होकर आराम से अपने मायके रहकर आइए। आप एक हफ्ते क्या बल्कि एक महीने के लिए वहाँ पर जाओ, क्योंकि आप इतने लंबे समय के बाद अपने मायके जा रही हो और वैसे भी मेरी सास बहुत अच्छी औरत थी। मेरी यह बात सुनकर वह बहुत इम्प्रेस हो गई थी। उसके बाद मेरे ससुर रात के समय पर घर वापस आए थे। मेरे ससुर खाना खाकर ही आए थे, इसीलिए वह फ़ौरन अपने कमरे में चले गए। मैं उन्हें देख रही थी, मैं उन्हें देख रही थी कि वह एक जवान बेटे के पिता थे, फिर भी वह उसके बड़े भाई लग रहे थे। मेरी समझ यह नहीं आ रहा था कि मैं अपने ससुर पर कैसे डोरे डालूं। फिर मुझे आइडिया आया और मैं चाय बनाने के लिए किचन में चली गई और चाय की ट्रे लेकर मैं अपने।
ससुर के कमरे में चली गई और उनसे कहने लगी कि आप थक गए होंगे, इसलिए मैं आपके लिए चाय लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले ही मैंने बैकलेस साड़ी पहन ली थी ताकि मैं उन्हें इम्प्रेस कर सकूँ। मैंने चाय का कप हाथ में लेकर उन्होंने उन्हें दिया। उन्होंने जैसे ही चाय के कप को टच किया तो उनका हाथ मेरे हाथ से भी टच हो गया था। मेरे अंदर तो जैसे करंट ही लग गया था। मुझे वह बड़ी हैरानी से देखने लगे थे। तभी मैंने उन्हें मौका दिए बिना ही उन्हें अपनी ज़रूरतों के बारे में बता दिया। मैंने कई दिनों से क्रिकेट मैच नहीं खेला है ससुर जी। यह सुनकर वह भी मुझसे खुश हो गए थे क्योंकि मेरी खूबसूरती में भी कहीं कोई कमी नहीं थी और उनकी पत्नी भी इस समय घर पर मौजूद नहीं थी, इसीलिए वह भी बिना कुछ सोचे समझे मेरे बहुत करीब आ गए थे। ऐसा करना मुझे अजीब भी नहीं लगा था और फिर हम दोनों के बीच वो खेल शुरू हो चुका था जो एक मर्द और एक औरत के बीच खेला जाता है। अब मैं बहुत खुश रहने लगी थी। मुझे जो चाहिए था वो मुझे दिल से मिल रहा था।